वेल्कम गाज जिससे हमारे गेम में काफी जादा इफ्यक्ट पड़ता है इसलिए इन सारे एप को हम लोग रिमूब करेंगे यह सारे एप एक बार में ही रिमूब हो सकता है साथी इस तरह का कभी भी बेग्ग्राउन में कोई साभी एप रन नहीं करेगा उसके लिए अपने phone के developer option में आना है developer option में आने के लिए अपने phone के build number पर 4-5 बार tape करना है जब तक कि ये message ना आए अब आपका developer option on हो गया है अब आप developer option में जाना है यहाँ पर आपको check background and किसी किसी phone में background process limit करके आता है इस setting को standard limit पर set करना इतना करने के बाद आपका game काफी ज़्यादा smooth हो जाएगा ओके इतना करने के बाद आपको आपने game के setting में आना है यहाँ पर आपको basic में आना है यहाँ पर browser को आपको clear cache कम से कम 5 बार करना है Clear Cage करने से आपका game काफी ज़यादा refresh हो जाता है जिससे की आपका game काफी ज़यादा smooth work करता है ओके guys, अब आपको mobile का setting में आना है, यहाँ पर आपको cull down करना है, यहाँ पर आपको battery performance पर click करना है अब यहाँ भी आपको एक setting का icon दिखाई देगा, इस पर आपको click करना है रेस्ट्रिक्ट बेक्ग्राउंड एक्टिविटी इस सेटिंग को ओन करने के बाद आपको काफी ज्यादा फायदा मिलता है जैसे कि आपके फोन का बैटरी बेकप बढ़ जाता है साथ ही आपके फोन का CPU और GPU दोनों को काफी ज्यादा फिरिनेस मिलता है आप गाज वीडियो आपके लिए फायदे मंद है तो इस वीडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब जरू से कर लेना इसलिए आपने डेवलोपर वाले ओप्सन में आना यहाँ पर आपको फोर्स GPU रेंडरिंग वाला सेटिंग को ढूड़ना है और इसको एनेबल कर देना है अब गाज गेमिंग करने टाइम में आपका WhatsApp या Facebook का काफी ज़्यादा नोटिफिकेशन आता है क्या कोई भी unknown message या call आता है ऐसे टाइम में अपने गेम में काफी ज़्यादा लेग होता है इसके लिए आप जब भी गेम को ओपन करो उससे पहले इस वाले सेटिंग को जरूर से ओन कर लेना आप देख सकते हो मेरा पहले से ही ओन है बाकी और भी कुछ सेटिंग है मैं नेक्स्ट वीडियो में कबर करूँगा इस वीडियो में इतना ही मैं मिलता हूँ ऐसे ही helpful वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई